Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है आप सभी कैंडिडेट के लिए Metro Rail की तरफ से परमानेंट सरकारी नौकरी की ज़बरदस्त वैकेंसीज आ चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, that is great opportunity. UP metro rail की तरफ से टोटल 400 प्लस वैकेंसी रिलीज की गई है। एक बम्पर सरकारी नौकरी है। बहुत दिनों के बाद किसी भी Metro Rail की तरफ से इतनी बड़ी पोस्ट पर सरकारी नौकरी की वैकेंसीज निकल रही है यार। खुद यूपी मेट्रो की तरफ से तीन साल के बाद ये वैकेंसीज रिलीज़ की गई है। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, eligibility condition, selection process, application process वगैरह क्या होगी। लेटेस्ट नाउ आगे बढ़ने से पहले जितने भी स्टूडेंट हैं वीडियोस को लाइक कर दें, वीडियोस को पूरा अंत तक देखना, नहीं तो बहुत सारे डाउट आपके हो सकते हैं। इसमें कौन-कौन से ट्रेड और ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं डिटेल के जरिए मैं यहाँ पर बात करने वाले हैं। बम्पर वैकेंसी है, मौका मत छोड़िएगा कोई। आज हम बात करने वाले हैं रेलवे RPF constable एग्जाम्स 2024 की बेस्ट बुक्स के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की। गाइस बहुत बढ़िया बुक्स है इनका। यहाँ पर आपको प्रैक्टिस सेट भी मिलने वाली है, सॉल्व पेपर भी मिलने वाली है, और आपका टॉप जो एमसीक्यू वाइज क्वेश्चन लगभग 2500 से भी ज़्यादा क्वेश्चन इनके द्वारा तैयार की गई है, जो कि टोटली 2024 को सिलेबस को फॉलो करती है। तो इनके बुक को परचेज करके आप बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हैं। सिर्फ यही नहीं गाइस, रेलवे के तरह तरह एग्जाम्स की इनके पास पूरी बुकलेट है, जैसे कि रेलवे RPF constable की हो गया, स्टडी गाइड है कांस्टेबल की, फिर रेलवे की रीजनिंग है, जिससे रेलवेज़ की किसी भी अदर एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो काम आएगी। रेलवे के लिए मैथ है, एंड यहाँ पे टॉप एमसीक्यू है जो कि टीसीएस यहाँ पर एग्जाम्स कंडक्ट करती है, उसकी पैटर्न को देखते हुए बनाया गया है। तो बेहतरीन एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए लिंक DRISCRIPTION मौजूद है, जाकर इनके बुक को परचेज करें और अपनी तैयारी मजबूत करें। सो गाइज ये है Official Notification. फाइनली इसकी Official Notification आ चुकी है। इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन की जारी जानकारी हम पहले वीडियो में दे चुके हैं, इसमें पूरी डिटेल्स के जरिए बात करते हैं। इसकी ऑनलाइन फॉर्म आप 20 मार्च से भर सकते हैं और लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए 19 अप्रैल 2024। देन इसकी फ़ी जो पेमेंट कर सकते हैं वो भी 19 अप्रैल तक कर सकते हैं। एडमिट कार्ड आपकी देख लो 30 अप्रैल तक एडमिट कार्ड आ जाएगी और रिटर्न एग्जाम 11 मई से लेकर 14 मई के बीच में आपका रिटर्न एग्जाम्स होगी, जो कि हम सिलेबस भी डिस्कस करेंगे, टेंशन ना लें। ये 50-50% government of India and government of Uttar Pradesh का है। बहुत अच्छी सरकारी नौकरी है, मौका मत छोड़िएगा। चलिए अलग-अलग पोस्ट वाइज डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पोस्ट निकल के आती है आपकी असिस्टेंट मैनेजर की। असिस्टेंट मैनेजर की पे स्केल होती है पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार। असिस्टेंट मैनेजर जितनी भी ब्रांच निकलती है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, इसमें अप्लाई करने के लिए बी बीटेक कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं। इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक्स जो भी ब्रांच है आप अप्लाई कर सकते हैं। 21 साल से 28 साल एज लिमिट है। ये टेक्निकल की पोस्ट है। मैकेनिक देखिए असिस्टेंट मैनेजर में इलेक्ट्रिकल की पोस्ट ग्यारह है। उसके बाद फिर असिस्टेंट मैनेजर एसएनटी में पोस्ट छः है, इसमें भी BTech electrical electronic communications apply कर सकते हैं, एज सेम रहेगी। ऑपरेशन में जीरो तीन वैकेंसी है। आईटी यानी कि कंप्यूटर साइंस एंड आईटी की वैकेंसी है, इसमें भी तीन वैकेंसी है। अकाउंट में वैकेंसी रिलीज की गई है, यहाँ पर आपने सीए कर रखी है, अप्लाई कर सकते हैं, चार वैकेंसी है। असिस्टेंट मैनेजर में आर्किटेक्ट में रिक्रूटमेंट है, तो आपने बीआर कर रखी हो गवर्नमेंट ऑफ रिकॉग्नाइज से, एक वैकेंसी है। एचआर में फिर दो रिक्रूटमेंट है, एमबीए अप्लाई कर सकता है। एचआर यहाँ पर पब्लिक रिलेशंस में रिक्रूटमेंट है एक पोस्ट पर। फिर आपका है कंपनी सेक्रेटरी में एक पोस्ट पर, जहाँ पर आपके पास member of the institute company secretary द्वारा होनी चाहिए। अब बात करते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर का, यानी कि जो मैं बात कर रहा था पहले बी बीटेक डिग्री लेवल का बात कर रहा था, अब हम लेकर आए हैं जेई की वैकेंसी, जूनियर इंजीनियर की वैकेंसीज। ध्यान से देखिएगा डिप्लोमा स्टूडेंट, इसमें अप्लाई करने के लिए बम्पर वैकेंसी आई है डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए। जो भी स्टूडेंट है मौका मत जाने देना, बहुत बड़ी सरकारी नौकरी है। आ, इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस देखो तो डिप्लोमा पास आउट होनी चाहिए, बिल्कुल यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, एक्सपीरियंस नहीं मांगी जाती है। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की रिक्रूटमेंट है, टोटल अट्ठासी पोस्ट पर वैकेंसी रिलीज की गई है, देख लो अट्ठासी, जिसमें सैलरी आपको तैंतीस हज़ार से लेकर सड़सठ हज़ार सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। Diploma electrical electronics engineering apply कर सकता है, इक्कीस साल से अट्ठाईस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। फिर आपका जेई में एसएनडी की रिक्रूटमेंट है, टोटल चौवालीस पोस्ट पर वैकेंसी रिलीज की गई है। डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशंस वाले अप्लाई कर सकते हैं, ओके। फिर आपका station controller cum train operator, अब ये ट्रेन ऑपरेटर है, ये आपका एएलपी की वैकेंसी है, यानी कि लोको पायलट की वैकेंसी रिलीज की गई है दोस्तों। ये आपका है जैसे कि जो जो कैंडिडेट रेलवे जो ट्रेन चलाता है ना, उसको बोलते हैं आपका एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट। ये आपका station controller cum train operator, train operator metro जो चलाता है उसे ट्रेन ऑपरेटर बोलते हैं। तो ये एक एएलपी की रिक्रूटमेंट है, एएलपी की मस्त वैकेंसी रिलीज की गई है, एक सौ पचपन वैकेंसी टोटल निकाली गई है गाइस, जहां पर थ्री ईयर की diploma engineering electrical electronics and electrical communications वाले अप्लाई कर सकते हैं। बम्पर वैकेंसी एएलपी की, मौका मत जाने देना, इक्कीस साल से लेकर अट्ठाईस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोबारा अकाउंट असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यावन हज़ार, ये भी आपकी सेम सैलरी, इसमें सैलरी पहले ज़्यादा थी, ये आपकी लेवल कम है, आठ पोस्ट है जिसमें बीकॉम के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एचआर की रिक्रूटमेंट है, चार पोस्ट की वैकेंसी है, ग्रेजुएशन किसी भी ब्रांच से कर रखी हो थ्री ईयर की, आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि बीए वाला भी अप्लाई कर सकता है इसमें। उसके बाद है पब्लिक रिलेशन में चार वैकेंसीज है, इसमें भी bachelor degree but mass communication journalism में होनी चाहिए। अब आते हैं हम आईटीआई स्टूडेंट के लिए, ITI Maintainer की पोस्ट। पहले मैंने बात की जेई की और एएलपी की, यानी कि लोको पायलट की। अब हम बात कर रहे हैं आपकी मेंटेनर की पोस्ट के बारे में। ध्यान से देखो, मेंटेनर में वैकेंसी रिलीज़ की गई है आईटीआई इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच से यानी कि इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से उन्नीस हज़ार से लेकर उनचालीस हज़ार नौ सौ सैलरी मिलेगी। टोटल 78 पोस्ट है। वैकेंसी देखो भाई कम नहीं है, अठहत्तर पोस्ट पर वैकेंसी रिलीज की गई है। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज यहाँ पर आप देख सकते हैं। नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं दे दूंगा। आईटीआई एनसीबीटी से या फिर एससीवीटी से कहीं भी कर रखी हो, कहीं से भी कर सकी हो, अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिशियन ट्रेड होनी चाहिए, बट 60% मार्क्स कंपलसरी है, ये चीज़ का ध्यान रहे। एज वही रहेगा आपका 21 साल से 28 साल। फिर आपका मेंटेनर में एसएनटी की रिक्रूटमेंट है, टोटल 26 पोस्ट पर, सैलरी सेम रहेगी। यहाँ पर भी आईटीआई और जो इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है, सॉरी इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एनसीबीटी एससीवीटी कहीं से भी चलेगा। तो एसएनटी में ओनली इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के ट्रेड ही एलिजिबल हैं, 21 साल से लेकर 28 साल के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। बम्पर वैकेंसी है, वैकेंसी में कहीं पर भी कमी नहीं है। सो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है मौका मत जाने देना, बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है। क्वालिफिकेशंस में ऑल कैंडिडेट का बता चुका हूँ, सिर्फ इतना ध्यान रहे आपका कम से कम 50 एंड 60% अलग अलग कोड वाइज परसेंटेज ज़रूरी है। सिलेक्शन प्रोसीजर इसमें रिटन टेस्ट होगा, ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम्स लिया जाएगा गाइस, जिसका अलग अलग यहाँ पर लेवल होगा। और सिलेबस की वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, मैं सिलेबस की वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ओके गाइस, क्योंकि आपका ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम्स होगा तो सिलेबस तो आपको मिलनी चाहिए, इसीलिए कमेंट करके बताइए। टोटल 140 क्वेश्चन अलग अलग कैटेगरीज में 100 क्वेश्चन रहने वाली है, तो अलग अलग क्वेश्चन होगी, जैसे आईटीआई वालों के लिए अलग होगा, डिप्लोमा वालों के लिए एंड डिग्री वालों के लिए। तो उसके लिए मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, टेंशन ना लें। एग्जाम सेंटर टोटली यूपी में ही होगी। और बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। भैया एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर देखना, कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग, जब आपकी ट्रेनिंग होगी ना तो उसमें आपका पेड लगता है, जो इतना पेमेंट बताया गया ना, ये पेमेंट आपको वहाँ पे देनी होगी। देखिए मेट्रो रेलवे में ट्रेनिंग ड्यूरेशन टोटली 2 साल का होगा, उसके बाद पे अलाउंस अच्छी खासी सब कुछ देती है और प्रमोशन बहुत जल्दी मिलता है मेट्रो रेलवे में। एप्लीकेशन फ़ी देख लो, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है, general, OBC, WS candidate and other state के जो अप्लाई करेंगे उनका जो फी लगेगा ग्यारह सौ अस्सी रुपये चार्ज लगने वाला है। एक हज़ार लगता है और अठारह परसेंट जी एस टी, तो ग्यारह सौ अस्सी हुए। और जो भी S T S C candidate है, जो S T S C candidate but S T S C आपका चलेगा ओनली यूपी कैंडिडेट वालों के लिए, तो उनकी जो आपकी लगेगी एप्लीकेशन फ़ी आठ सौ छब्बीस रुपये एप्लीकेशन चार्ज लगने वाला है। अप्लाई कैसे करना है, दिए गए वेबसाइट पे क्लिक करके आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लास्ट डेट 19 अप्रैल है, लेकिन अभी टाइम है, 20 मार्च से फॉर्म स्टार्ट है। तो ये पूरी डिटेल्स रही। इसके रिगार्डिंग कुछ एक्स्ट्रा डाउट है तो कमेंट करके बताइए, मैं सिलेबस की वीडियो, प्रीवियस ईयर का पेपर कटअप सब कुछ बताऊंगा, तो उसको ध्यान से देखिएगा। होपफुली नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप रीडअप कर सकते हैं। कुछ डाउट है तो कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।